जहां तक सवाल है सरकार का तो जब हमने तेरा को दिल्ली कूच का कारिकरम रखा था तो इससे दस दिन पहले से हर्याना पूरी तरह खनावरी और ये शंबू बाड़ को सील करने शुरू कर दिया था तो सरकार की मंच्छा पूरी किलियर हो चुकी थी विए किसी भी कीमत पर हमें दिल्ली नहीं जाने देगे तो यही हमारे बीज सबसे बड़ा गटी रोध है अगर किसानों से बाचित करके आपको समाधान नहीं ढूंडना है तो कम सो कम ये धर्म निर्पक देशा सभी का करिकेटिंग की जिस तरह से आगे हम बढ़े तो रबबट की फायर हुए हमारे उपर शेलिंग हुई बहुत बड़ी तादात पर और उसके उपर बहुत सी हमने बुलेट चलने की भी पुस्टी हो चुकी अभी बुलेट टाइरों पर इस्तमाल की गी जो आगे ट्रेक्टर जा रहे थे तो सरकार की मंद्शा तो केलियर है ना पिक किसी भी कीमत पर आपको डिली नहीं जानेगे तो यह हम तो चाहते हैं भी आप देश के किसी भी सविधान के अंसार आप अगर हमें बता दें पिर यह जो सब कुछ कर रहे हैं अभी डिजीपी हर्याना का बेयान आ पिर हम किसानों के ऊपर टियर गैस इस्तमाल नहीं कर रहे हैं अब देखें यह किस तरह की बात है तो हम बोल रहे हैं अगर आपने कहा है पिर आपको मालूम नहीं कौन कर रहा तो जो कर रहा आप उसको सजा दीजिए ना अब कौन कर रहा है तो यह गलत ब्यानबाजी भी लगातार हो रही है और जिस तरह से आकर हर्याना में आपको जाने का मौका मिले तो मुझे लगता जैक्टिक फिगर तो नहीं है पंद्रा से बीस हजार अर्द साइनिक फोर्स हर्याना पूरे में डिपलाइट किये गए हैं और पूरे गाउं में जैसे घेरा डाला होता पूर जाना अनक का सवाल नहीं है हमारा आगे बढ़ना मतलब दिल्ली जाना अनक का सवाल नहीं जा बैरिकेट तोड़ना अनक का सवाल नहीं है अब सरकार वारता से हमारी बात नहीं मानना चाहती और दूसरी तरह जो पस्ताब देती है वो भी जो हमारी असल मांगे हैं उनसे परिनाम होगे उसके लिए भार सरकार जुम्मेवार होगी और हम आशा तो करेंगे अभी आज का दिन है स्वयम परधान मंत्री की जी के पास सारी रिपोर्ट तो जा चुकी होगी अब जिन मुद्दों पे डिसकस होनी थी सब पर दो दो राउंड डिसकस हो चुकी है और चाह करेंगे इस मोर्चे का कोई ना कोई समाधान निकाला जाएं